सो हेलो दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल Gaming spoof पर। सो दोस्तों, आज मैं एक और वीडियो लेकर आ चुका हूं अपने प्यारे वन ब्लॉक के वर्ल्ड के ऊपर। और जैसा कि आप एक देख ही सकते हो कि मैंने क्या क्या चेंजेस किए अपने स्काई ब्लॉक मतलब वन ब्लॉक के वर्ल्ड के ऊपर। सो सबसे पहले तो मैंने टॉर्चेस वगैरह लगा दी अच्छी तरीके से, ही ऐसे, ऐसे करके टॉर्चेस वगैरह लगा दी है। और मैंने पीछे थोड़ी बहुत ये स्ट्रॉबेरी स्ट्रॉबेरी नहीं भाई क्या कर रहा हूँ, जो भी होती है ये यार उगा दी है मैंने। और मेरे पास एक जो काऊ है ये तो आपने देख ही ली होगी पिछले एपिसोड के अंदर। और यहाँ पर हमारी थोड़ी सी खेती बाड़ी हो रही है और यहाँ पर मैंने फेंसेस लगा दिए क्योंकि भाई साहब एक बार ना यहाँ पर क्रीपर स्पॉन हो गया था। और आप देख ही सकते हो हमारे जो है एनिमल्स भी बहुत ज़्यादा कम हो गए क्योंकि यहाँ पर क्रीपर स्पॉन हो गया था और सभी जो एनिमल्स है वो आधे मर गए और आधे नीचे गिर गए। अभी मुझे दोबारा से सारा आइलैंड जो है रिपेयर करना पड़ा था। और अभी सबसे पहले तो भाई साहब मुझे लगी है बहुत तेज़ भूख। तो सबसे पहले हम निकालते हैं अपनी ब्रेड्स और खाते हैं थोड़ा सा खाना, उसके बाद आज के एपिसोड हम स्टार्ट करेंगे। सो बेसिकली वैसे तो आज के एपिसोड के अंदर हम जो है एक घर बनाने वाले हैं जो कि हमारा यहाँ पर बनेगा। सो, उससे वैसे सामान तो हमारे पास आया है, एक बार हम घर की कंस्ट्रक्शन जो है स्टार्ट कर देते हैं। और थोड़ी सी माइनिंग शायद हमें करनी पड़े, थोड़ा सा ये डर्ट लेकर आनी पड़े माइनिंग कर कर। सो वो कोई बात नहीं, हम ले लेंगे डर्ट लेकर। सो वैसे मेरे पास जितनी भी डर्ट है, वैसे अभी तीन ही डर्ट है, ज़्यादा कुछ तो है नहीं। चलो जितनी भी है तीन की तीन यहाँ पर मैं अभी लगा देता हूँ डर्ट, और काफ़ी सही हो गया। और यहाँ पर अपना बनाते हैं हम घर। एक बार के लिए तो छोटा सा बनेगा यार, कुछ ज़्यादा बड़ा घर तो बना नहीं सकता मैं, क्योंकि अभी मेरे पास ना एक्चुअली इतने ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं है। जैसे जैसे हमारे पास रिसोर्सेज आएंगे वैसे वैसे अपना जो घर है वो हम बड़ा करते जाएंगे, एक्सटेंड करते जाएंगे। और देख सकते हो आप हमारे घर की कंस्ट्रक्शन जो है स्टार्ट हो चुकी है, यहाँ तक रहेगा। वैसे ये कुछ ज़्यादा ही छोटा हो जाएगा, इसलिए मैं ना थोड़ा सा इसी की हाइट जो है ऐसे करके बढ़ा दूंगा। इतना बड़ा I think so काफ़ी रहेगा, इतना बड़ा सही में बहुत रहेगा। सो अभी हम करते हैं घर की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो हमारे जो घर के हैं वो बॉर्डर्स वगैरह ऑलमोस्ट तैयार हो ही चुके हैं, लेकिन अभी जो है मैं इसको तोड़ने वाला हूँ, वो भी आपको बताता हूँ कि क्यों। क्योंकि यार ये जो घर है ना वो इसके बहुत ज़्यादा करीब होगा। सो मैं वैसे यहाँ पर खड़ा होकर माइनिंग करता हूँ तो ना थोड़ी सी तकलीफ़ आएगी माइनिंग करने के लिए, और अगर यहाँ पर कोई क्रीपर वगैरह स्पॉन हो गया उसके बाद फिर जो है मेरा सारा का सारा घर जो है टूट जाएगा। इसलिए मैं नहीं चाहता कि मैं अपना घर अभी इतनी मेहनत से बनाऊं और मेरा सारा जो घर है वो टूट जाए। इसलिए जो मैं अपना घर है ना वो थोड़ा सा दूर बनाऊंगा, थोड़ी सी मैं माइनिंग कर लेता हूँ। थोड़ी देर माइनिंग करने के बाद मैं थोड़ी सी डर्ट इकट्ठी कर लूँगा और उसके बाद अपना घर जो है एक्सटेंड करेंगे।
सो, दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो हमारे पास ऑलमोस्ट एक स्टैक वुड हो चुकी है। मैंने काफ़ी माइनिंग की है अभी लेकिन वो सारी माइनिंग मैं ऑफलाइन की कुछ ज़्यादा खास चीज़ें मुझे नहीं मिली। अगर मिली होती तो मैं आपको दिखा देता। अभी जो है मैं अपना जल्दी से जो आइलैंड है ये थोड़ा एक्सपेंड कर लेता हूँ थोड़ा और आगे तक बना लेता हूँ ताकि जो है हम अपना घर बड़ा मतलब बड़ा बना सके थोड़ा सा अच्छा बना सके लुक वाइज भी। सो करते हैं जल्दी से अपना आइलैंड बड़ा। सो, दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमने काफ़ी अपना आइलैंड जो है एक्सपेंड कर लिया। I think so कि इतना आइलैंड एक्सपेंड बहुत रहेगा सही में काफ़ी रहेगा। और अभी जो है मैं ये थोड़ी सी टॉर्चेस वगैरह यहाँ से उतार के सही जगह पर लगा देता हूँ इनके टकाने पर जहाँ पर इन्हें होना चाहिए। सो एक टॉर्च मैं लगा देता हूँ यहाँ पर। और भाई साहब टॉर्च आ गई ये रही। अभी छलांग लगाकर हमें जो है टॉर्च लगानी पड़ेगी। और ये लग गई। एक टॉर्च यहाँ पर और बाकी मैं थोड़ी बहुत टॉर्चेस की जो है चेंजेस करता ही रहूँगा। सो अभी हम जो है एक टॉर्च यहाँ पर भी लगाएँगे, लेकिन अभी नहीं, थोड़ी देर बाद में लगा देंगे। अभी अपने घर की जो कंस्ट्रक्शन है वो स्टार्ट करते हैं। Okay guys I think so कि इतना मतलब काफ़ी रहेगा, इतनी जगह छोड़नी। बाकी मैं थोड़ी बहुत सेफ्टी वगैरह बना ही दूँगा अपने घर को प्रोटेक्ट करने के लिए क्रीपर्स वगैरह से। सो जल्दी से अपने बॉर्डर्स बनाते हैं घर के, उसके बाद जो है दीवारें वगैरह खड़ी करेंगे घर की। जल्दी से बॉर्डर बना लेते हैं अपना। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो हमारे जो है घर के ये तैयार हो चुके हैं बॉर्डर्स और अभी जो है मैं घर की छत डालने लगा हूँ। मैंने थोड़ा सा ना डार्क ओक भी बीच में लगा दिया ताकि जो अच्छा लगे और हमारी मुर्गियाँ वगैरह भी यहाँ पर स्पॉन हो चुके हैं क्योंकि मैंने अभी माइनिंग की है यहाँ पर, तीन मुर्गियाँ स्पॉन हो चुके हैं और हमारी आधी बेरीज भी जो है वो लग चुकी है, इसे भी तोड़ देते हैं हम और थोड़ी सी और माइनिंग अभी तो नहीं करेंगे वैसे। और ये देख सकते हो मैं थोड़ी मिक्स वुड से बना रहा हूँ अपने घर की छत, क्योंकि अभी मेरे पास ना एक्चुअली इतनी वुड नहीं बची। बाकी देख लेता हूँ, थोड़ी सी है अलग अलग टाइप की, सो मिक्स ही बना देता हूँ एक बार के लिए। बाद में जो है हम चेंज वगैरह कर लेंगे, कुछ खास डिफरेंस पता तो नहीं चलेगा। अगर कुछ सीन होगा तो आप मुझे कमेंट्स के अंदर बता देना। सो जल्दी से घर की जो है छत हम कंप्लीट कर लेते हैं।
सो गाइस घर की जो हमारी छत भी पड़ चुकी है। तो अभी मुझे ना थोड़ी सी खिड़कियाँ वगैरह बनानी पड़ेंगी घर के अंदर और उसके बाद थोड़ी बहुत टॉर्चेस लगा देंगी, क्योंकि खिड़कियाँ बनाने से थोड़ा सा बाहर की जो है रोशनी आएगी हमारे घर के अंदर। सो अभी हमारा कुछ घर ऐसा लग रहा है, इसके अंदर हम क्राफ्टिंग टेबल वगैरह रखेंगे, अपना थोड़ा बहुत सामान रखेंगे। और यहाँ पर भी मैं एक दो प्लैंक लगा दूँगा, अभी रख लेना सही घर। और आप मुझे थोड़े बहुत बता देना कि मैंने, मुझे कौन कौन से चेंजेस करने चाहिए अपने घर के अंदर। वैसे तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, क्योंकि अभी हमारी स्टार्टिंग है तो स्टार्टिंग के हिसाब से काफ़ी अच्छा लग रहा है, सही बताऊँ तो। और अगर कोई चेंजेस वगैरह करना होगा तो आप मुझे कमेंट्स के अंदर बता देना, तो मैं उसे करने की कोशिश करूँगा। अभी जो है मुझे जल्दी से थोड़ी सी लकड़ियाँ बनानी है और उसके बाद बनाएंगे हम एक टॉर्च। तो हमारी टॉर्च भी बन चुकी है, चार टॉर्चेस बन गई एक बार के लिए, चार टॉर्चेस काफ़ी हैं। एक यहाँ पर लगा देंगे, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। और मैंने ये गलती से गलत ब्लॉक लगा दिया, इसे हम तोड़ लेते हैं। सो अपना जो है फाइनली अपना प्यारा सा घर बन चुका है। और इसके ऊपर अभी मैं और चेंजेस करूँगा घर के अंदर, ऐसा ऐसा मत समझना कि यही बस डब्बा सा घर होगा। अभी बहुत ज़्यादा चेंजेस करने हैं मैंने घर के अंदर। अभी एक्चुअली ना मेरे पास वुड नहीं है, इसलिए मैं चेंजेस नहीं कर सकता, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा चेंजेस करूँगा फ्यूचर में। जैसे कि थोड़ी सी स्लांटिंग ऊपर घर की छत डाल देंगे ताकि जो अपना घर है ना वो और थोड़ा खूबसूरत लगे। और बाकी आप थोड़े बहुत कमेंट्स में चीज़ें बता देना मुझे क्या क्या करना चाहिए, वो तो मैंने पहले ही कह दिया। तो अभी जो है आज के एपिसोड को यहीं पर ख़त्म करते हैं। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करके आना, क्योंकि हम वन के सब्सक्राइबर्स के बहुत ज़्यादा करीब है। सो मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। और काफ़ी लोग कहते हैं कि फ्री फायर खेलो भाई, फ्री फायर खेलो। सो नेक्स्ट वीडियो जो हमारी है वो फ्री फायर के ऊपर ही होने वाली है, जिसके अंदर मैं सोलो गेम प्ले लगाऊंगा, सोलो वर्सेस स्क्वाड। सो वो देखना ज़रूर और चैनल को इसलिए सब्सक्राइब कर लेना। So good bye.